प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चौदह देशों की संसद को विदेशी धरती पर संबोधित करने वाले भारत के इकलौते प्रधानमंत्री बन गए हैं।
इस इवेंट को इस तरीके से उन्होंने इस्तेमाल किया है, ऐसी उनकी स्ट्रेटजी रही है कि उन्होंने पूरी दुनिया को बताया है कि I am the leader of global south, मैं ग्लोबल साउथ को चलाने वाला हूँ और मैं इसको चलाऊंगा।
India ये समझता है कि अगर दुनिया के चार हिस्से हैं तो तीन हिस्सों का लीडर तो हम बनना चाहते हैं, ठीक है, हम यूरोप और नॉर्थ अमेरिका का तो नहीं बन सकते, यूरोप और नॉर्थ अमेरिका का तो नहीं बन सकते, लेकिन बाकी तो बन सकते हैं ना।
और दुनिया में कितने देश होंगे? 200 से थोड़ा से कम जो रिकॉग्नाइज कंट्रीज हैं, एक सौ छियानबे, एक सौ अट्ठानबे ऐसी कुछ हैं। भारत इसमें से 123 देशों को यह बोल रहा है कि भाई ऐसा है, तुम भारत की छत्रछाया में आ जाओ।
क्योंकि India के पास विश्व नेतृत्व करने की क्षमता है, विश्व गुरु बनने की क्षमता है, और वो इसलिए क्योंकि वाकई में हम विश्व बंधुत्व की बात करते हैं, हम वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं।
India ने जो कैरेबियन नेशंस हैं उनको एड ऑफर की है। उन्होंने कहा है कि हम आपके साथ टेक्नोलॉजी शेयर करेंगे, हम आपके साथ सी वीड इन्वेस्टेशन जो कैरेबियन नेशंस के चैलेंजेस हैं उनको डील करने में मदद करेंगे।
और सबसे बड़ी बात इन्होंने बोला है कि यार एक काम करो, सबसे पहले जो भारत का upi है ना, तुम उसको एक्सेप्ट करो।
कि हेल्थ, एनर्जी, एग्रीकल्चर, वो कहते हैं कि हम इन चीज़ों में आपकी मदद करेंगे। और दूसरा उन्होंने कहा है कि हम एक हज़ार स्कॉलरशिप दे देंगे अगले पाँच सालों में, मोबाइल हॉस्पिटल्स देंगे, वो कह रहे हैं जी रूरल एरियाज़ को, ड्रग टेस्टिंग लेबॉर्ट्रीज देंगे, जिसे वो कहते हैं ना, इसके साथ साथ रिवर एंड सी फेरीज देंगे फॉर मरीन ट्रांसपोर्ट।
अब इससे चाइना में हलचल हुई है दोस्तों, उनको एक्चुअली पेट में दोस्तों मरोड़ पड़ रहे हैं।
India ये समझता है कि अगर दुनिया के चार हिस्से हैं तो तीन हिस्सों का लीडर तो हम बनना चाहते हैं, ठीक है, हम यूरोप और नॉर्थ अमेरिका का तो नहीं बन सकते, यूरोप और नॉर्थ अमेरिका का तो नहीं बन सकते, लेकिन बाकी तो बन सकते हैं ना। आप पूरे के पूरे कैरेबियन की बात कर रहे हैं, आप पूरे के पूरे अफ्रीका की बात कर रहे हैं, समझ रहे हैं, पूरे के पूरे कैरेबियन एंड अफ्रीका की बात करें, ठीक है, लैटिन अमेरिका की बात करें, ये सारे के सारे जो ममालिक हैं छोटे छोटे ममालिक हैं, लेकिन सबके लिए एनर्जी एंड जो India की स्ट्रेंथ है India उन पे खेल रहा है। India ने जो कैरेबियन नेशंस हैं उनको एड ऑफर की है। ये बहुत बड़ी बात है कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है वो एक तो उन्होंने कहा है कि हम आपके साथ टेक्नोलॉजी शेयर करेंगे, हम आपके साथ सी वीड इन्वेस्टेशन जो कैरेबियन नेशंस के चैलेंजेस हैं उनको डील करने में मदद करेंगे, कि वो पचास साल बाद नरेंद्र मोदी इस इलाके में पहुंचे हैं। गयाना जो है ये साउथ अमेरिकन नेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है इस सेंस में कि यहाँ पे एक बड़ी तादाद में इंडियन ओरिजिन के लोग जो हैं वो कहा जाता है कि ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट लोग जो हैं वो रहते हैं। और जो एक कैरेबियन ट्रेड ब्लॉक है जिसे कैरिकॉम कहते हैं वो भी एक बना हुआ है। ये पंद्रह मेंबर्स का ब्लॉक है और मोदी जो है तमाम खित्ते के ममालिक के जो लीडरशिप है उनसे मुलाकात उन्होंने की है। उन्होंने बड़ी खुशी मनाई इस चीज़ में कि जी इंडिया ने बहुत बड़ा काम किया है। लेकिन ये जो जिसे कहते हैं ना कि एड किस सिलसिले में दे रहे हैं इंडिया उनको, पहली तो बात यह है कि हेल्थ, एनर्जी, एग्रीकल्चर, वो कहते हैं कि हम इन चीज़ों में आपकी मदद करेंगे। और दूसरा उन्होंने कहा है कि हम एक हज़ार स्कॉलरशिप दे देंगे अगले पाँच सालों में इस तमाम जो पूरे का पूरा जो ब्लॉक है इन इन तमाम ब्लॉक के लोगों को कि हज़ार स्कॉलरशिप, मोबाइल हॉस्पिटल्स देंगे, वो कह रहे हैं जी रूरल एरियाज़ को, ड्रग टेस्टिंग लेबॉर्ट्रीज देंगे, जिसे वो कहते हैं ना, इसके साथ साथ रिवर एंड सी फेरीज देंगे फॉर मरीन ट्रांसपोर्ट। अब इसका मतलब ये है कि जो इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर उसने इतना काम किया हुआ था कि when Modi reach there he they knew कि इनके इस खित्ते के ममालिक के क्या चैलेंजेस हैं। अब आगे आ जाएं आप, uh, जो ट्रेड है इंडिया और गयाना और बाकी ममालिक के दरमियान, उसमें वो कह रहे हैं कि हम आपको लाइन ऑफ क्रेडिट देंगे। आप अच्छा, गयाना की या बाकी ममालिक की ट्रेड बढ़ाने के लिए आपको लाइन ऑफ क्रेडिट देंगे, फॉर एग्जांपल, ताकि आप इस काबिल हों कि आप हमसे चीज़ें खरीद सकें। ठीक है जी, आप अगर हमसे चीज़ें खरीद सकेंगे तो दैट विल बी ग्रेट. ये काम बेसिकली अमेरिकन्स भी करते थे और वो ये इस तरह करते थे कि आप एक अगले मुल्क को पहले तैयार करें, उसको इक्विप करें, उसकी इतनी कैपेसिटी बढ़ाएं, देन आप उसको अपनी चीज़ें भेजें। ठीक है जी, ये एक अब देखें ना, India has thought of all that for long. अब इन ममालिक को ये समझ नहीं आ रही होगी कि why India is doing this, India ये क्यों कर रहा है, सवाल पैदा होता है ना, why is India interested to invest in all these countries. Hundred percent उनको समझ है, and that is global south.
Video देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगर आप हमारे साथ जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन का बटन दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच सके।